अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं Uzma Qayyum, welcome back to my channel. आज की वीडियो में शेयर कर रही हूं ऑल ओवर Printed सूट्स और आए मैं आपको बताती हूं इनको मैंने कैसे डिज़ाइन किया है। सबसे पहला सूट ये एथनिक का है और इसकी इस तरह से कुछ नेक लाइन है और इसके ऊपर ये मैंने लेस यूज़ की है ब्लैक कलर में। इसके साथ कलर कॉम्बिनेशन जो था वो कोई मुझे येलो या ब्राउन इतना अच्छा नहीं लग रहा था, तो इसके साथ मैंने कलर कंट्रास्ट किया है ब्लैक के साथ। तो ब्लैक लेस मैंने यूज़ की है नेक लाइन पे और सारी फ्रंट बैक दामन पे, इसके जो दामन पे और साइड स्लिट्स में भी सारी ब्लैक कलर की लेस यूज़ की है सेम फैब्रिक की बेस टेप के साथ। और ये शॉर्ट शर्ट है और छोटे इसके स्लिट हैं और साथ में कुर्ता टाइप है ये, तो इसीलिए स्लीव्स भी इसकी थोड़ी खुली रखी हैं, अंडर आर्म से लेके पूरी स्लीव्स जो हैं वो खुली रखी हैं। और यहाँ पे पिनटक्स मैंने डाले हैं और ऊपर भी जहाँ पे जोड़ आता है पिनटक्स वाले पीस का और नीचे आगे बॉटम पे बाजू पे, वहाँ पे भी लेस फिक्स की है। ये इसका ट्राउज़र है, ट्राउज़र इसका ऑल अराउंड इलास्टिक है और पांचे से ये स्मार्ट फिटिंग में है और इस तरह से इसके पांचे पे भी सेम फैब्रिक की बेस टेप के साथ मैंने लेस यूज़ की है। लेस सारे सूट में ब्लैक कलर की ही यूज़ की है और ये इसी तरह से सूट था, ऑल ओवर में ये सूट पीस था बड़े भर का, तो उसमें से ये हमने बनाया। यहाँ पे क्लोज़अप है, ये देखिए इस तरह वी में हल्का सा उसमें शेप दी है मैंने नेक लाइन पे, ऊपर मिरर फिक्स किए हैं। आप यहाँ स्लीव्स पे भी सारे मिरर फिक्स कर सकते हैं, मैंने सिर्फ नेक लाइन पे किए हैं। और इस तरह से ये एक बेहतरीन बहुत अच्छा कैजुअल सूट बन गया। सेकंड ये लाइमलाइट का है और ये दो शर्ट पीस लेके हमने ये सूट बनाया है। इस तरह से इसके साइड पैनल्स हैं ओपन, ये मैंने सारी इसकी पट्टी बनाई है पट्टी पे और नेक लाइन पे सारी फ्रंट बैक राउंड शेप में सारी लेस फिक्स की है। साइड पैनल्स में भी और नेक लाइन पे भी सेम लेस मैंने यूज़ की है। और ये shirt front short back length में है और फ्रंट से इसकी लेंथ जो है थर्टी थ्री है और बैक से थर्टी सेवन इंचेस है और इसका राउंड शेप में है सारा दामन और इसको दामन और साइड स्लिट्स जो है वो मैंने सिंपल रखे हैं। बैक साइड से भी सेम पैनल्स में ही इस तरह इसकी लुक है शर्ट की। सेंटर पैनल जो है वो ऊपर से थोड़ा तंग है, ऊपर से नेक लाइन से वो टेन इंचेस है और दामन पर आते वो थर्टीन इंचेस मैंने रखा है।
इसकी साइड स्लिट्स और दामन पे सारे मैंने इसी सेम फैब्रिक की ही बेस टेप यूज़ की है। बाकी वहाँ पे सिंपल मैंने रखा है उसको। ये इसकी स्लीव्स हैं, स्लीव्स भी इसकी सिंपल रखी हैं। उन पे आगे जो लेस मैंने शर्ट पे यूज़ की है उसी लेस को मैंने स्लीव्स पे यूज़ किया है। ट्राउज़र इसका जो है वो भी सेम है और उसके साथ सिंपल उसको ऑल अराउंड इलास्टिक के साथ स्टिच किया है। पांचे से स्मार्ट फिटिंग पे है और पांचे पे भी लेस फिक्स की है। लेस मैंने इस सूट के साथ सारी येलो कलर की यूज़ की है। इसकी ओवरऑल लुक दिखाती हूँ मैं आपको। इस तरह से ये देखिए इसकी लुक है और नेक लाइन ये बैक पे भी फ्रंट पे भी सारी ये लेस है और इस पे बटन मैंने ब्लैक कलर के फिक्स किए हैं। इस तरह से इसकी शर्ट की कुछ शेप है। बैक साइड से भी ये देखें इसी तरह से इसकी लुक है सारी। और नेक्स्ट है हमारे पास ये काफ़ी कलरफुल सा ड्रेस है। इस पे मैंने ब्लू कलर का कॉम्बिनेशन किया है। इस पे भी सारी राउंड शेप पे नेक लाइन पे सारी लेस है और पट्टी पे भी, और पट्टी पे साथ में ब्लू कलर के मैंने बटन्स लगाए हैं। और इस शर्ट की लेंथ थोड़ी ज़्यादा है, ये फोर्टी फोर इसकी लेंथ है शर्ट की। बैक साइड से नेक लाइन कुछ इस तरह से है, बाकी बिल्कुल सिंपल शर्ट को रखा है। इस पर इतने ज़्यादा कलर थे, उनको ब्रेक करने के लिए मैंने थोड़ा ब्राइट सा कलर यूज़ किया है यहाँ पे और बाकी शर्ट को बिल्कुल सिंपल रखा है। यहाँ पे इसकी स्लीव्स जो है पफी स्लीव्स मैंने बनाई हैं और थोड़ी लेंथ में ज़्यादा है, स्मार्ट फिटिंग में है। यहाँ पे लेस लगाई है और साइड पे काज करवा के तो दो बटन जो हैं वो लगाए हैं। ये इसका ट्राउज़र है, ट्राउज़र ऑल अराउंड इलास्टिक है इसका और ये भी स्मार्ट फिटिंग में ट्राउज़र है। पांचा इसका बिल्कुल सिंपल रखा है, सिंपल थोड़ी चौड़ी फोल्डिंग जो होती है वो इसकी की है। ये इसकी ओवरऑल लुक है, नेकलाइन इस तरह से और ये सारी पट्टी है, ये ओपन सारी पट्टी होती है, काज करवा के बटन लगाए हैं। ये इस तरह से इसकी शोल्डर की लुक होगी और ये यहाँ पे स्लीव्स पे ये देखें बटन्स हैं इसी तरह से। ये थी आज की वीडियो, उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आई होगी। Thank you, अल्लाह हाफिज़।